अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, fifth class guess MCQs for PST. दोस्तों एक मिलियन में कितने ज़ीरोज़ हैं? तो दोस्तों मिलियन का मतलब क्या है दोस्तों? दस लाख मीन्स दस लाख। ये हुआ दोस्तों कितना? दस लाख। अभी कितने सिफर हैं इसमें दोस्तों? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। मीन्स कितने सिफर हैं दोस्तों? ज़ीरोज़ कितने हैं दोस्तों? छः ज़ीरोज़ हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ए में क्या है? ए में इसका दुरुस्त जवाब है। एक मिलियन में कितने ज़ीरोज़ होते हैं दोस्तों? छः ज़ीरोज़ होते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों how many days in three weeks. दोस्तों थ्री वीक्स में दोस्तों जो है दिन कितने हैं? तो दोस्तों ये हुआ दोस्तों थ्री वीक्स, वीक्स में कितने दिन होते हैं दोस्तों? सात। ठीक है, अभी तीन को सात के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, जवाब क्या आएगा दोस्तों? ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन डेज होते हैं थ्री वीक्स में। ठीक है दोस्तों, बी में क्या है? बी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों largest number which completely divides four eight बारह। एक जो है लार्जेस्ट नंबर फाइंड करें जो चार और आठ और बारह को जो है कंप्लीट दोस्तों तकसीम कर सके। तो दोस्तों इसे सॉल्व करने का तरीका ये हुआ दोस्तों फोर एट और बारह। ठीक है दोस्तों, हमें क्या करना है? स्मॉलेस्ट अमाउंट, तो चार स्मॉलेस्ट है, उसके बाद स्मॉलेस्ट क्या है दोस्तों? आठ है। तो आठ को चार के साथ डिवाइड करेंगे, कितना बार टेबल लगेगा दोस्तों? दो बार, आठ जवाब आएगा। तो आठ को आठ से मनफी करेंगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा? सिफर। कितना बार टेबल लगेगा दोस्तों? चार का। ठीक है दोस्तों, अभी दोस्तों जो है लार्जेस्ट नंबर ये चार है, जो चार और आठ और बारह को दोस्तों कंप्लीटली जो है डिवाइड कर सकता है। ठीक है दोस्तों, चार क्या है दोस्तों? चार इसका दुरुस्त जवाब है ए में। उसके बाद दोस्तों prime factor of twenty, prime factor of twenty. अभी दोस्तों फैक्टर्स निकालने हैं तो ट्वेंटी इवन है तो दो का टेबल लगाएंगे दोस्तों, दस बार लगेगा।
अभी दस दोस्तों क्या है, इवन है, तो दो का टेबल लगेगा पाँच बार। अभी दोस्तों पाँच इवन नहीं है तो दो का टेबल हम नहीं लगाएंगे, ठीक है। पाँच क्या है दोस्तों, ओड है। ओड का स्मॉलेस्ट दोस्तों जो है टेबल क्या है, तीन है, तीन टेबल लग रहा है, एग्जैक्ट नहीं लग रहा है। उसके बाद दोस्तों ओड का टेबल क्या है, तीन के बाद पाँच है, तो एक बार लग रहा है, ठीक है दोस्तों। अभी दोस्तों इसके जो प्राइम फैक्टर्स क्या हैं, टू टू ये फाइव, ये दोस्तों टू टू फाइव ये क्या है इसका, ये दोस्तों क्या है, ये प्राइम फैक्टर्स हैं किसके, ट्वेंटी के, ठीक है दोस्तों। तो सी में क्या है दोस्तों, सी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों one kilometre is equal to, ठीक है दोस्तों, एक किलोमीटर में दोस्तों कितने मीटर्स हैं, तो ये हुआ दोस्तों एक किलो का मतलब क्या है, हज़ार, क्या है दोस्तों, ये हुआ दोस्तों हज़ार और ये हुआ दोस्तों मीटर, मीन्स एक किलोमीटर में कितने दोस्तों मीटर्स हैं, हज़ार मीटर्स हैं, ठीक है दोस्तों। सी में क्या है, सी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों H C F of forty and fifty, ठीक है दोस्तों, हमें कहा जा रहा है कि एच सी एफ निकालें, कौन सा दोस्तों मेथड इस्तेमाल करें, प्राइम फैक्टर मेथड इस्तेमाल करें, ठीक है दोस्तों। ये हुआ दोस्तों फोर्टी, इवन है ओड है, इवन है, दो का टेबल लगेगा दोस्तों बीस बार, बीस इवन है ओड है, इवन है, दो का टेबल लगेगा दस बार, दस इवन है, पाँच बार टेबल लगेगा दो का, पाँच इवन है दोस्तों ओड है, तो ओड है, तीन का टेबल लगाएंगे तो एग्जैक्ट तीन का टेबल नहीं लग रहा है, उसके बाद पाँच का, तीन के बाद पाँच है ओड का टेबल, ठीक है। उसके बाद ये फिफ्टी है दोस्तों, पचास इवन है ओड है दोस्तों, पचास जो है इवन है, तो दो का टेबल दोस्तों कितना बार लगेगा, दो दूनी चार, एक इधर गया दोस्तों, ये हुआ दस, पाँच दूनी दस, पच्चीस बार लगेगा। अभी इवन है ओड है दोस्तों, ये है हमारे पास ओड है, तो तीन का टेबल, तीन का टेबल एग्जैक्ट नहीं लग रहा है, तो उसके बाद तीन के बाद दोस्तों ओड का टेबल पाँच है, पाँच बार लगेगा। ये ओड है, पाँच का टेबल एक बार। अभी दोस्तों ये फैक्टर्स निकले हैं, ठीक है दोस्तों, हमें क्या करना पड़ेगा, चालीस के फैक्टर्स क्या हैं दोस्तों, टू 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 और पाँच, और पचास के फैक्टर क्या हैं दोस्तों, टू फाइव फाइव, ठीक है दोस्तों। अभी क्या करेंगे दोस्तों, कॉमन निकालेंगे, तो ये कॉमन दो का एक निकल गया, अभी ये दो यहाँ पर दो नहीं है ख़त्म करें, दो यहाँ पर दो नहीं है ख़त्म करें, यहाँ पर पाँच, ये एक पाँच है, यहाँ पर भी पाँच है, ठीक है दोस्तों, ये हुआ पाँच, ठीक है। अभी क्या करेंगे।
जवाब क्या आएगा दोस्तों? दस। तो इसका दोस्तों जो है प्राइम फैक्टर हमने इस्तेमाल किया है जो है चालीस और पचास का एच सी एफ क्या निकला है? दस। ठीक है दोस्तों, डी में क्या है? डी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों one day and six hours is equal to how many minutes. ठीक है, एक दिन और छः घंटा को हमें दोस्तों मिनट में दोस्तों कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट करने का तरीका दोस्तों, एक दिन में कितने घंटे हैं दोस्तों? चौबीस और ये छः, चौबीस और छः क्या आएगा जवाब दोस्तों? तीस, मीन्स तीस घंटे हो गए। ठीक है दोस्तों, अभी हमें पता है एक घंटे में दोस्तों कितने मिनट्स हैं, क्योंकि हमें मिनट्स दोस्तों निकालना पड़ेगा। अभी एक घंटे में दोस्तों वन आवर्स में कितने मिनट्स हैं? सिक्सटी मिनट्स। ठीक है, सिक्सटी मिनट्स हैं। ठीक है, अभी क्या करेंगे, साठ को तीस के साथ हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो जवाब क्या आएगा दोस्तों? जवाब हमारे पास आएगा अठारह सौ। मीन्स दोस्तों अठारह सौ मिनट इसका जवाब आ गया दोस्तों। सी में क्या है? सी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों the product of one upon three into six. ठीक है दोस्तों, हमें प्रोडक्ट फाइंड करना है दोस्तों, इसके नीचे कुछ भी नहीं है, एक है, अभी मल्टीप्लाई है दोस्तों, हमें क्या करना पड़ेगा, जो है ऊपर वाले अमाउंट आपस में मल्टीप्लाई, नीचे वाले अमाउंट आपस में मल्टीप्लाई। ठीक है, एक को छः के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो छः जवाब आएगा, तीन को एक के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो जवाब क्या आएगा, तीन। अभी छः को डिवाइड करेंगे तीन के साथ, छः को डिवाइड करेंगे तीन के साथ तो कितना बार टेबल लगेगा, तीन का छः को दोस्तों दो बार, तो रिमाइंडर क्या बचा, सिफर, और हमारे पास जवाब क्या आएगा दोस्तों, टू। ठीक है दोस्तों, बी में क्या है दोस्तों, बी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों average of the number, number क्या है दोस्तों, तीन, दस और फोर्टीन। ठीक है दोस्तों, अभी दोस्तों एवरेज फाइंड करना है। एवरेज फाइंड करने का तरीका दोस्तों ये फार्मूला इस्तेमाल होगा दोस्तों, तीन, दस और चौदह, ये आपस में जमा होंगे और टोटल नंबर अभी कितने हैं दोस्तों, एक, दो, तीन। ठीक है, अभी ये जमा करेंगे तो जवाब क्या आएगा दोस्तों, तीन को दस के साथ जमा करेंगे तो तेरह, तेरह और चौदह, जवाब हमारे पास आएगा ट्वेंटी सेवन। अभी ट्वेंटी सेवन को थ्री के साथ डिवाइड करेंगे तो जवाब क्या आएगा दोस्तों, नाइन जवाब आएगा। तो एवरेज क्या बना दोस्तों? तीन, दस और फोर्टीन का नाइन एवरेज बना दोस्तों। सी में क्या? सी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों find the value of x in proportion. अभी प्रोपोर्शन क्या है दोस्तों? टू रेशो एक्स ये इक्वलिटी थ्री रेशो सिक्स। ठीक है दोस्तों, हमें दोस्तों एक्स का वैल्यू अभी फाइंड करना है, तो तरीका ये दोस्तों टू, इस रेशो का मतलब क्या है दोस्तों? अपान, ये हुआ दोस्तों एक्स। अभी ये इक्वलिटी मीन्स इक्वल का निशान बराबर, अभी इक्वल का दोस्तों सिंबल्स देंगे। अभी ये हुआ दोस्तों थ्री, रेशो का मतलब अपान, ये हुआ दोस्तों सिक्स। अभी क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कैसे दोस्तों? दो को छः के साथ मल्टीप्लाई, तीन को एक्स के साथ मल्टीप्लाई। तो दो को छः के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो जवाब क्या आएगा दोस्तों? बारह। एक्स को तीन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो जवाब क्या आएगा? तीन एक्स। ठीक है दोस्तों, अभी क्या करेंगे? तीन एक्स को बराबर की उस साइड शिफ्ट करें, बारह को उस साइड। ठीक है दोस्तों, ये हुआ दोस्तों तीन एक्स, ये हुआ दोस्तों बारह एक्स। अभी यहाँ पर दोस्तों जब, आ, जब कोई भी दोस्तों हम अमाउंट या वेरिएबल शिफ्ट करेंगे बराबर के इस साइड या उस साइड, तो ये दोस्तों उसके साइंस चेंज होते हैं। यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर भी माइनस होगा, क्योंकि ये प्लस का है तो उस, उस साइड गया तो माइनस हो गया। अभी ये भी प्लस का है तो इस साइड आया दोस्तों क्या माइनस, अभी माइनस माइनस आपस में ख़त्म हो जाएंगे। तो ये हुआ दोस्तों तीन एक्स और ये बारह। अभी क्या करेंगे, तीन एक्स, तीन एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, बराबर के उस साइड जाएगा तो डिवाइड करेगा बारह के साथ। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से अभी बारह को तीन के साथ हम डिवाइड करेंगे तो जवाब क्या आएगा दोस्तों? चार आएगा। ठीक है, बी में क्या है दोस्तों? बी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों six four minus six into two ज़रबिया थ्री। ठीक है दोस्तों, इस सवाल में हमें कहा जा रहा है कि सबसे पहले कौन से डिजिट सॉल्व किए जाएंगे। तो दोस्तों बॉडमास के रूल्स के मुताबिक सबसे पहले हमें ब्रैकेट सॉल्व करना पड़ेगा। तो ब्रैकेट में क्या है दोस्तों, six into two mean six into two, हमें ये सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो बी में क्या है दोस्तों, बी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों convert sixteen upon ten into decimal. ठीक है दोस्तों, सिक्सटीन अपॉन टेन को हमें दोस्तों डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे दोस्तों, सिक्सटीन को डिवाइड करेंगे दस के साथ। अपॉन का मतलब क्या है दोस्तों, डिवाइड। ये हुआ दोस्तों सिक्सटीन, ये हुआ दोस्तों टेन। अभी टेन का टेबल दोस्तों सिक्सटीन को एक बार लग रहा है, तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या बचेगा दोस्तों, सोलह से हम दस माइनस करेंगे तो छः बचेगा। ठीक है, अभी छः को दोस्तों दस का टेबल नहीं लग रहा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पॉइंट देकर यहाँ पर सिफर देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अभी दोस्तों सिक्सटीन को दस का टेबल कितना बार लगेगा, छः बार लगेगा। ठीक है दोस्तों, ये हुआ साठ, अभी मनफी करेंगे तो सिफर जवाब आएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों रिमाइंडर क्या आया? सिफर, इसका जवाब आ गया दोस्तों 1.6। तो डेसिमल में दोस्तों कन्वर्ट हो गया 1.6, 16 अपॉन टेन दोस्तों डेसिमल में कन्वर्ट हो गया, जवाब क्या आ गया 1.6, इसका जवाब आ गया दोस्तों। सी में क्या, सी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों find the area of rectangle whose length is a eight centimetre and breadth is a three centimetre. ठीक है दोस्तों, अभी दोस्तों लेंथ कितना है, लेंथ 8 सेंटीमीटर है और ब्रीथ कितना है दोस्तों, 3 सेंटीमीटर है। ठीक है दोस्तों, हमें कहा जा रहा है कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल फाइंड करें। ठीक है दोस्तों, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ये एरिया ऑफ रेक्टेंगल है। ठीक है दोस्तों, ये एक एरिया ऑफ रेक्टेंगल शेप है, इसका दोस्तों लेंथ क्या है, 8 सेंटीमीटर है और इसका ब्रीथ क्या है दोस्तों, 3 सेंटीमीटर है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल का दोस्तों फार्मूला क्या है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल का दोस्तों फार्मूला है is equal to L into B. अभी एल 8 सेंटीमीटर है दोस्तों, उसके बाद बी 3 सेंटीमीटर है। 8 को 3 के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे तो जवाब क्या आएगा दोस्तों, 24। सेंटीमीटर को सेंटीमीटर के साथ मल्टीप्लाई करें, जवाब क्या आएगा दोस्तों, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या हुआ दोस्तों, 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका जवाब आ गया दोस्तों। बी में क्या है, बी में इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों एन एंगल ऑफ 90 डिग्री, ठीक है दोस्तों 90 डिग्री हमें कहा जा रहा है कि वो एंगल जो 90 डिग्री को मेजर करे उसे हम दोस्तों क्या कहेंगे। तो दोस्तों वो एंगल जो सिर्फ 90 डिग्री को मेजर करे उसे हम दोस्तों राइट एंगल कहेंगे। क्या कहेंगे दोस्तों, राइट एंगल कहेंगे। बी में क्या दोस्तों, बी में इसका दुरुस्त जवाब है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये 5th class Guess पेपर का फाइनल सवाल था। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द हम, अ, 6th class का दोस्तों गेस पेपर अपलोड करेंगे। तो जाने से पहले आप काबिल एहतराम दोस्तों दरख्वास्त है कि इस वीडियो, तो दोस्तों ये जो है 5th class, अ, Guess MCQs का फाइनल सवाल था। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द हम 6th class guess math MCQs upload करेंगे। तो जाने से पहले आप काबिल एहतराम दोस्तों दरख्वास्त है कि इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।